गुड मॉर्निंग। प्रधानमंत्री की कहानी बता रहे थे आपको। प्रधानमंत्री, भारत में जो प्रधानमंत्री हुए हैं, नेहरू जी से शुरू किए थे हम लोग, और लाल बहादुर शास्त्री को देखे थे और जवाहरलाल नेहरू को देखे थे, और इंदिरा जी का एंट्री हुआ था, उसी पर ये कहानी रुकी थी। तो इंदिरा जी के बारे में थोड़ा सा बताए थे आपको, थोड़ी सी कहानी फिर से जोड़ते हैं। 1942 में जब इंदिरा गांधी ने शादी की थी एक अलग धर्म से, तब उसके बाद से थोड़ा सा पिताजी से, मतलब नेहरू जी से थोड़ा सा प्रॉब्लम थी, उसके बाद बाद में मान गए थे। फिर इंदिरा जी प्रधानमंत्री बनती है उन्नीस सौ छाछठ में, देश की प्रधानमंत्री बनती हैं, और छाछठ से छिहत्तर सतहत्तर तक, मान के लो दस साल इधर आप लगाकर याद करना, छाछठ से छिहत्तर सतहत्तर तक इंदिरा जी का ही शासनकाल था। और इन दस सालों में उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम किए जिससे जनता उनसे बहुत खिलाफ भी थी, कुछ अच्छे भी कड़े फैसले भी लिए थे जो कि देश के हित के लिए था। हाँ, और हम उधर की बात नहीं कर रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं कि इंदिरा जी के दो बच्चे थे, एक का नाम था राजीव गांधी और एक का नाम था संजय गांधी। कल पिछले वीडियो में यही बताया था आपको। इसमें जो राजीव गांधी थे वो बाहर रहते थे, विदेश में रहते थे, और जो संजय गांधी थे वो यहीं पर रहते थे, इंदिरा के साथ रहते थे। अब हुआ क्या कि इंदिरा गांधी के जितने भी काम होते थे, राजनीति वाले संबंधित जितने भी काम होते थे, संजय गांधी उनमें उनका हेल्प करते थे। लेकिन संजय गांधी की एक खूबी ये थी कि वो रेसिंग के मास्टर थे, मतलब कि बाइक तेज चलाना, कार तेज चलाना। उस टाइम तो जो नई नई गाड़ियाँ आती थी, प्रधानमंत्री के बेटे हैं, सिंपल सी बात है, उनके लिए तो कोई भी गाड़ी चलाना, कोई भी गाड़ी खरीदना तो आम बात थी। जो नई नई मारुति की गाड़ियाँ आती थी उसको ये लेकर रेस पे निकल जाते थे। और उस समय हेलीकॉप्टर उड़ाना, जो कि अक्सर प्रधानमंत्री के बेटे हैं, वायुसेना के सैनिक मना भी करते थे, तब भी ज़बरदस्ती लेकर निकल जाते थे। तो ये इनमें मतलब इनका मन बड़ा लगा रहता था। हुआ क्या, 1973 की बात है, इनका जन्मदिन था, हमने बताया था, और इनके जन्मदिन पर ही एक मुलाकात होती है इनकी, आ, आपको बताए थे जिनसे इनकी शादी होती है, क्या नाम था उनका जिनसे इनकी शादी होती है, मेनका जी से इनकी मुलाकात होती है। मेनका इनको काफ़ी पसंद आ जाती हैं, लेकिन ये मेनका जी से 10 साल बड़े थे। मेनका गांधी नाम जानते होंगे आप, मेनका जी से ये 10 साल बड़े थे। हालांकि ये शादी की बात की तो इंदिरा जी ने मना नहीं किया और शादी करवा दिया। हालांकि तिहत्तर में जब बात हुई थी तब ये 17 साल की थी मेनका और ये 27 साल के थे आ, संजय गांधी। तो 18 साल के होने के बाद मेनका ने इनसे शादी की। शादी की चौहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के आसपास शादी होती है। अब समझिएगा, तिहत्तर चौहत्तर में शादी होती है मेनका की और संजय गांधी की, और छिहत्तर सतहत्तर तक इंदिरा की कुर्सी चली जाती है। और देश देश में एक सतहत्तर के लास्ट तक एक नए प्रधानमंत्री आते हैं, आपको पता होगा, जिनसे शुरू में मनमुटाव हो गया था इंदिरा गांधी का, याद होगा आपको, मोरारजी देसाई, जो कि पार्टी छोड़ दिए थे। मोरारजी देसाई, पिछला वीडियो देखेंगे ना तो आगे इसमें जोड़ पाएंगे। मोरारजी देसाई की सरकार बनती है सतहत्तर में। सतहत्तर से अठहत्तर उन्यासी तक, मान के लो डेढ़ साल तक मोरारजी देसाई की सरकार थी। उसके बाद एक नए प्रधानमंत्री आते हैं चौधरी चरण सिंह।
चौधरी चरण सिंह भी ज़्यादा दिन नहीं थे, उन्यासी पाँच छः महीने की इनकी सरकार थी, उसके बाद इनकी भी सरकार गिर जाती है। दरअसल इधर की जो सरकारें थी गठबंधन की सरकारें थी। आपको क्या याद करना है, आपको प्रधानमंत्री का क्रम याद करना है, कौन किसके बाद था। तो अभी तक जिस हिसाब से बता रहे हैं ना, आप उसको याद रखेंगे। पहले जवाहरलाल नेहरू थे, उसके बाद कौन थे, गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक में आए, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री आ गए, फिर गुलजा उनकी अचानक मौत हो जाती है तो फिर गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक में आते हैं, उसके बाद इंदिरा जी आ जाती हैं। इंदिरा जी छिहत्तर सतहत्तर सतहत्तर तक थी। इंदिरा जी के बाद नई सरकार आती है गैर कांग्रेसी, पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार आती है। अभी तक जितने थे सब कांग्रेस से थे। गैर कांग्रेसी सरकार मतलब जनता पार्टी की सरकार थी, जो गठबंधन सरकार थी। इसके प्रधानमंत्री बनते हैं मोरारजी देसाई। उसके बाद चौधरी चरण सिंह बनते हैं। पाँच छः महीने के लिए चौधरी चरण सिंह की सरकार आती है और अस्सी में इनकी सरकार गिर जाती है। ध्यान समझिएगा, इधर की बातें ध्यान समझिएगा। अस्सी का ही एक डेट है, अस्सी में फिर से चुनाव होता है उन्नीस सौ अस्सी में, और इंदिरा गांधी भारी बहुमत से जीतकर वापस आती हैं और कांग्रेस की सरकार फिर से बन जाती है। अगर अस्सी से बनी तो पचासी के लिए बनेगी, मतलब पाँच साल के लिए आती है सरकार ना, पचासी के लिए बनेगी, ठीक है। इसी समय इन राजीव संजय गांधी जो थे, एक प्लेन उड़ा रहे थे, हवाई जहाज उड़ा रहे थे, हेलीकॉप्टर था, आसमान में उड़ा रहे थे। अचानक ही दिल्ली के ऊपर उड़ा रहे थे, अचानक ही वो गोते खाते हुए आके गिरता है और बहुत भयानक आवाज़ होती है और विस्फोट होता है, उसमें संजय गांधी की हत्या हो, मतलब मर जाते हैं। अचानक से संजय गांधी की मौत हो जाने पर पूरा देश एकदम स्तब्ध हो गया। एक नौजवान लड़का जो कि अक्सर बड़े अच्छे अच्छे निर्णय लेता था और इंदिरा गांधी की बहुत हेल्प करता था हर जगह पर, अचानक ही उसकी मौत हो जाती है। सब लोग देखते रह जाते हैं और सब कुछ तो छोड़िए, इस समय शादी किनकी इनसे हुई थी, मेनका गांधी की से इनकी शादी हुई थी मेनका से ना, जो कि मेनका इनसे दस साल छोटी थी और उनसे इनकी शादी हुई थी। और अभी कितना दिन हुआ, चौहत्तर अगर पचहत्तर के आसपास शादी हुई थी, पचहत्तर पाँच अस्सी से वीडियो रुक गया था।
चलिए अचानक।
चार पाँच साल हुए शादी हुआ था और अचानक ही इनकी मौत हो जाती है। और इतनी छोटी लड़की थी, कितना हुआ होगा अठारह साल में अगर शादी होगी, चार पाँच साल बाद मतलब तेईस चौबीस साल की उम्र में अचानक से ही संजय गांधी की मौत हो जाती है। और इसी समय की बात है, किसी बात को लेकर प्रॉब्लम चल रही थी इनसे, आ, मेनका से और इंदिरा से। इंदिरा जी अभी जिंदा थी क्योंकि चौरासी तक थी ना वो, अभी अस्सी में जीत के आई थी। संजय गांधी की इधर मौत हो जाती है तो प्रॉब्लम चल रही थी और किसी छोटे से झगड़े की वजह से इंदिरा ने मेनका को घर से निकाल दिया। किसी राजनीतिक फैसले की वजह से इंदिरा ने मेनका को घर से निकाल दिया। मेनका तभी से कांग्रेस को छोड़ देती हैं और अभी तो मेनका बीजेपी में है, आप जानते होंगे, इनका एक बेटा भी है वरुण गांधी, सुने होंगे। और मेनका मेनका गांधी की जो मेनका गांधी जिसकी पत्नी है उनका एक भाई भी था, बताए थे आपको, मतलब संजय गांधी का एक भाई था ना, क्या नाम था, राजीव गांधी, जो कि बाहर रहते थे। अब इधर सुनिएगा, इधर बात क्या होती है। इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बन के सामने आती है उन्नीस सौ अस्सी में और अस्सी का अस्सी का दौर पंजाब के आसपास का क्षेत्र बड़ा अशांत था, पंजाब वाला क्षेत्र में।
और वहाँ पर आतंकवादियों वाली घटनाएँ बहुत ज़्यादा होती थी। तो वहाँ पर कुछ सिख गुंडे टाइप के लोग थे जो कि वहाँ पर स्वर्ण मंदिर जो है, अमृतसर में है ना स्वर्ण मंदिर, उसमें घुस गए थे। इंदिरा जी ने कई बार आदेश दिया कि मंदिर खाली कर दो भक्तों के लिए, लेकिन मंदिर वो लोग छोड़ नहीं रहे थे। तो इंदिरा जी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलवाया और वहाँ पर ढेर सारे सैनिक लगा दिए और कई दिन गोलीबारी होने पर बहुत सारे सिख वहाँ मारे जाते हैं, जिससे कि पूरा सिख कम लोग बहुत गुस्से में आ जाते हैं। उस टाइम इंदिरा जी के जो बॉडीगार्ड थे वो भी सिख थे। एक का नाम था सतवंत सिंह, एक का नाम था बेअंत सिंह। दोनों बॉडीगार्ड सिख थे। और इंदिरा जी को सलाह दिया जाता है कि आपकी वजह से अमृतसर में गोलीकांड हुआ है, बड़ी मात्रा में सिख मारे गए हैं, ऐसा करिए आप वहाँ से अपने बॉडीगार्ड को आप बदल लीजिए। तो इंदिरा ने बोला कि नहीं, ये हमारे घर के फैमिली जैसे हैं, हमें इनसे प्रॉब्लम नहीं है। तो उन्होंने अपने बॉडीगार्ड को नहीं बदला। और याद है इकतीस अक्टूबर का दिन था, उन्नीस सौ चौरासी की बात है। अचानक ही इंदिरा जी अपने गार्डन में टहल रही थी और अचानक ही दोनों तरफ से दोनों लोग खड़े होकर गोलीबारी करना शुरू कर देते हैं। मतलब उनके दोनों बॉडीगार्ड उन पर गोली चलाना शुरू करते हैं। लगभग पैंतीस से छत्तीस गोलियाँ उनके शरीर में दागी गई। मतलब कि ये सोच के गोली मार रहे थे कि बचनी नहीं चाहिए। इतनी गोली मारने के बाद भी एक तरफ से चिल्ला रहा था कि और मारा और मार, बची नहीं है, मतलब मतलब बचने ना पाए। इतनी गोलियाँ मारी गई कि इंदिरा जी का बूढ़ा शरीर वहीं गिरता है और तुरंत ही वो मर जाती हैं। हालांकि उनको बाद में अस्पताल भी ले गया, लेकिन पता चला कि मर चुकी हैं। अचानक से इंदिरा जी की मौत हो जाने पर राजीव गांधी को कार्यभार दिया गया और देश में एक नए प्रधानमंत्री की एंट्री होती है। एक नौजवान सबसे युवा प्रधानमंत्री, अभी तक का देश का सबसे युवा प्रधानमंत्री राजीव गांधी हैं। इनको मिस्टर क्लीन के नाम से भी जाना जाता है। तो राजीव गांधी की एंट्री होती है। अभी तक हमने कितने प्रधानमंत्री कवर कर लिया? नेहरू जी को कवर किया था, गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक आए थे, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, फिर उसके बाद इंदिरा जी, इंदिरा जी के बाद मोरारजी देसाई आए थे सतहत्तर में अठहत्तर के आसपास, उसके बाद चौधरी चरण सिंह आए थे छः सात महीने के लिए, फिर से इंदिरा जी आई थी और चौरासी में अचानक उनकी हत्या हो जाती है। और नाबार्ड बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, जानते रहिएगा। 1980 में इंदिरा जी ने छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, इसको भी जानते रहिएगा। उन्नीस सौ उनहत्तर में जब इंदिरा जी की सरकार थी, छाछठ में सरकार बनी थी ना उनकी, उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्होंने चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। और एक बात, उन्नीस सौ छाछठ में जब इंदिरा जी की सरकार चल रही थी तो उसी समय हरित क्रांति भी बड़ी जोरों पर थी। यहाँ पर हरित क्रांति में क्या हुआ था, गेहूं और धान की फसलें उगाई जा रही थी ना छूट पर, तो मुख्यतः गेहूं की फसलें खासकर पंजाब और हरियाणा के क्षेत्र में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसका बहुत फायदा मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर की ही बात है, ऑपरेशन फ्लड चलाया गया था दुग्ध क्रांति को बढ़ावा देने के लिए, श्वेत क्रांति मतलब दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए ऑपरेशन फ्लड चलाया गया था, ठीक है। और इंदिरा जी ने ही गरीबी हटाओ का नारा दिया था। ये तमाम छोटे छोटे क्वेश्चन है जो पेपर में आते हैं। तो हमने जो प्रधानमंत्री को कवर कर लिया उसमें थे लाल बहादुर जवाहरलाल नेहरू थे, इंदिरा लाल बहादुर शास्त्री थे, इंदिरा जी हैं, मोरारजी देसाई हैं, चौधरी चरण सिंह हैं, फिर से इंदिरा जी आई और इनकी हत्या हो जाती है उन्नीस सौ चौरासी में। और उन्नीस सौ चौरासी में वापस आते हैं और चौरासी पचासी के आसपास से फिर से प्रधानमंत्री बनते हैं राजीव गांधी, देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री। अब इनके बारे में, इनके कामों के बारे में बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। धीरे धीरे करके आप सब जोड़ लेंगे ना, तो जितने क्वेश्चन पॉलिटी वाले यहाँ से बनते हैं या फिर इकोनॉमी से मिलाकर जो यहाँ बनते हैं, बड़े आराम से आप कर लेंगे। तब तक आप पढ़ते रहें, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे।